हेलो गाइस, कैसे हो? मैं S.k sharma. बेटा आज हम लोग पढ़ेंगे कि Abnormal loss का ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। पिछले लेक्चर में बेटा हमने बतलाया था कि Abnormal loss होता क्या है और that means normal loss क्या होता है। जो बच्चे इस वीडियो पे पहली बार हैं वो जाकर हमारे चैनल लिस्ट में जाएं और हमने प्रॉपर वे में हमने सजाया हुआ है Consignment Account के चैप्टर्स को। आप एक एक करके चैप्टर्स को देखें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा बेटा। तो बेटा आज की जो क्लास है कि how can you calculate abnormal loss, कैसे हम लोग Abnormal loss को कैलकुलेट करते हैं और किस तरीके से करते हैं, वो सारा चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बेटा आज जो हम लोग का that means topic है Abnormal loss. बेटा याद रखना एग्जाम में Abnormal loss से बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। आपसे कम से कम नहीं तो अगर CMA दे रहे हैं या सीए दे रहे हैं तो चार से पांच क्वेश्चन Abnormal loss से रहते हैं। आप इसे अच्छे से पढ़ना, और B.com के भी बच्चे हैं तो उनके भी एग्जाम में क्वेश्चंस Abnormal loss को निकालने, फाइंड आउट करने के लिए दो या तीन मार्क्स के आ जाते हैं। तो सबसे पहले बेटा ये जानेंगे कि एक्चुअल में अगर हम Abnormal loss निकालने वाले हैं या Abnormal loss निकाल रहे हैं तो एक्चुअल में Abnormal loss होता कहां पर है, सबसे पहले तो ये डिस्कस करनी है। तो Abnormal loss बेटा दो जगह होता है। कंसाइनमेंट में अगर Abnormal loss की बात करते हैं तो वो दो जगह that means abnormal loss को कंसिडर किया जाता है। तो वो कौन कौन सी जगह है पहले ये जानते हैं, वो कौन कौन सी जगह पर that means abnormal loss को कंसिडर किया गया है पहले वो समझते हैं। उसके बाद हम लोग जानेंगे कि Abnormal loss को निकालने का प्रोसेस या तरीका क्या है, ठीक है। तो बेटा सपोज कर लो ये बेटा ये कंसाइनर है, ठीक है, ये क्या है, कंसाइनर है, ठीक है। ये इस कंसाइनर का ये प्लेस है, सपोज कर लीजिए प्लेस, सपोज कर लीजिए प्लेस बोकारो का है। बोकारो कंसाइनर कहां रहता है बेटा, बोकारो में रहता है। अब कंसाइनर क्या है, अपना गुड्स को सेंड कर रहा है, सपोज कर लीजिए रांची में सेंड कर रहा है, ये कंसाइनी है। आप लोग तो जानते हैं जो गुड्स को सेंड करता है उसे हम लोग कंसाइनर बोलते हैं और जो गुड्स को रिसीव करता है उसे हम लोग कंसाइनी बोलते हैं। Is it clear ना? तो ये कंसाइनर है और ये कंसाइनी है और ये बेटा रांची में रह रहा है, ठीक है। कंसाइनर के गोदाम से that means गाड़ी निकला, ठीक है, कंसाइनर के गोदाम से गाड़ी ऐसे निकला, जा रहा था, जा रहा था और रास्ते में गाड़ी जो है that means बेटा पलट गई, ठीक है, गाड़ी जो है पलट गई, पलट गई that means accident हो गई, है ना।
तो जब एक्सीडेंट हो गया तो कंसाइनर ने जो गुड्स भेजा था, जो गुड्स that means भेज रहा था, किसको भेज रहा था बेटा? कंसाइनी को। तो रास्ते में ही वो गुड्स या उस ट्रक या लोरी वो पलट गई, एक्सीडेंट हो गई, तो जितने भी गुड्स थे बेटा वो डैमेज हो गए। गुड्स क्या हो गए? डैमेज हो गए, है ना। गुड्स क्या हो गए बेटा? डैमेज हो गए, माने याद रखना। तो बेटा इसे हम लोग बोलते हैं, अगर कोई रास्ते में जा रहा है गाड़ी और रास्ते में एक्सीडेंट के कारण कंसाइनी के पास पहुंचने से पहले ही अगर वो गुड्स डैमेज हो जाता है तो बेटा हम इसको बोलते हैं लॉस इन ट्रांसिट। याद रखना, क्या बोलते हैं? लॉस इन ट्रांसिट बोलते हैं। Is it clear ना? तो Abnormal loss इसे भी बोला गया है। तो Abnormal loss को हमने क्या बोला कि दो तरीके से होते हैं। तो उसमें से पहला तरीका यह है कि before, before receiving the goods of consignee, consignee के, अ, गुड्स को रिसीव करने से पहले ही अगर कोई गुड्स क्या होता है ट्रांसिट, ट्रांसिट का मतलब वे में जाते समय ही अगर कोई एक्सीडेंट हो गया, किसी तरह से कोई डैमेज हो गया, बारिश पड़ गई, गुड्स खराब हो गए, कंसाइनी के पहुंचते ही माने कंसाइनी के पास पहुंचने से पहले अगर कोई गुड्स डैमेज हो जाता है तो बेटा उसे हम लोग बोलते हैं लॉस इन ट्रांसिट। तो ये भी एक प्रकार का बेटा ये Abnormal loss है, ठीक है। तो हम लोग इसमें भी देखेंगे कि कंसाइनी के पास वो गुड्स पहुंचा ही और उसके पहले ही डैमेज हो गए, तो how can you calculate the abnormal loss value, आप कैसे Abnormal loss वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं वो हम भी देखेंगे अभी, ठीक है। अगर ये पहली बात होगी, अब सेकंड क्या होगा कंसिडरेशन Abnormal loss की क्या होगा बेटा? मान लीजिए ये कंसाइनर है, सपोज के लिए कंसाइनर है, ठीक है, ये कंसाइनर है बेटा, मान लीजिए वही that means इसका प्लेस बोकारो में है, ठीक है, और ये सामान सपोज कर लीजिए ये मान लीजिए कंसाइनी के पास भेज रहा है, कोई कंसाइनी है, ठीक है, और कंसाइनी का बेटा एक गोदाउन है, ये एक गोदाउन है, घर है, यहां पर that means ये इसका शटर है, ठीक है, ये गोदाउन है। किसका गोदाउन है बेटा? कंसाइनी का, कंसाइनी है ना, कंसाइनी गोदाउन, ठीक है। तो अब यहां से सामान जा रहा है बेटा, देखो सामान जा रहा है, ट्रक से जा रहा है, ठीक है, गया गया, और यहां पर that means सामान क्या है, पहुंच गया, ठीक है, कंसाइनी के पास। और कंसाइनी क्या किया, इस गुड्स को कहां रखा बेटा, गोदाउन में रख दिया, माने जितने भी गुड्स हैं सारे को गोदाउन में रख दिया, ये सारे गुड्स यहां पर आ गए, गोदाउन में आ गए, ठीक है। और एक दिन क्या है, अचानक रात में क्या है, आग लग गई, किसमें, गोदाउन में, that means आग लग गई। तो यहां भी गुड्स का डैमेज हुआ, यहां भी गुड्स का डैमेज हुआ, हुआ ना बेटा, गुड्स का डैमेज हो गया ना, गुड्स डैमेज हो गया। तो बेटा ये भी गुड्स का डैमेज हुआ, तो इसे हम लोग बोलेंगे loss in consignee godown, loss in consignee's godown, ठीक है।
गोदाम बोलेंगे। तो ये भी एक प्रकार का Abnormal loss है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि दो प्रकार के Abnormal loss होते हैं। एक होते हैं कि कंसाइनी के पास गुड्स पहुंचे नहीं है और रास्ता में ये गुड्स डैमेज हो गया तो बेटा उसे लॉस इन ट्रांसिट कहते हैं। और एक होता है कि कंसाइनी के पास गुड्स पहुंच चुका है और पहुंचने के बाद गोदाउन में किसी भी तरह का कोई ट्रेजरी हो गया, आग लग गया, थेफ्ट हो गए, चोरी हो गए, हम समझेंगे नहीं बात को, किसी भी प्रकार का कुछ भी हो सकता है। तो अगर किसी प्रकार के कंसाइनी के गोदाउन में अगर कोई गुड्स डैमेज हो जाता है तो उसे हम लोग बोलते हैं लॉस इन कंसाइनी गोदाउन। तो हम लोग दोनों केस में देखेंगे कि how can you calculate abnormal loss value in due to the loss in transit and the loss in consignee godown. इन दोनों केस के लिए हम लोग that means अभी डिस्कस करेंगे। तो बेटा आपको समझ में आ गया कि जो भी जो Abnormal loss होते हैं वो दो कंडीशन से होते हैं। एक होते हैं कंसाइनी के पास सामान पहुंचने से पहले अगर कोई सामान लॉस हो जाए तो उसको कैसे हम लोग Abnormal loss का वैल्यू निकालते हैं, और कंसाइनी के पास पहुंच जाए और उसके बाद अगर उसके गोदाउन में कोई that means कोई अचानक कोई आग लग जाए या किसी तरह का थेफ्ट हो जाए या किसी तरह का that means, a, negligence हो जाए, तो कहने का मतलब किसी भी प्रकार का कोई ट्रेजरी हो जाता है गोदाउन में तो उसे हम लोग लॉस इन कंसाइनी गोदाम कहते हैं। तो बेटा अब हम लोग देखेंगे कि Abnormal loss को that means calculate कैसे करते हैं दोनों केस को अलग-अलग करके, ठीक है। तो अब हम लोग, अ, यहाँ पर फाइंड आउट करने जा रहे हैं calculations of abnormal loss, abnormal loss, ठीक है। तो अभी बेटा हमने बतलाया कि Abnormal loss को हम लोग दो तरीका से कंसिडरेशन करेंगे, दो तरीके से फाइंड आउट करेंगे। Abnormal loss जैसे आपको पता है कि वैसे लॉस जो मुझे मालूम नहीं है, अचानक सडनली अगर हो जाते हैं तो ऐसे लॉस को हम लोग Abnormal loss हो कहते हैं। जैसे रास्ते में अगर कोई सामान लेकर जा रहे हैं, एक्सीडेंट हो जाए तो वहां पर कोई गुड्स का डैमेज हो जाए तो वो भी बेटा Abnormal loss है। अगर मान लीजिए कंसानी के गोदाम में अगर आग लग गई है, कंसानी के गोदाम से चोरी हो गई है या किसी तरह से नेग्लिजेंस हो गया है गुड्स का, तो वहां भी एक तरह से Abnormal loss है। तो हम लोग सब केस के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, अब ध्यान से देखना। तो पहला केस बेटा है, पहला केस के बाद बात कर रहे हैं कि एबनॉर्मल, Abnormal loss है ना, ड्यूरिंग, ड्यूरिंग इन ट्रांजिट, ठीक है बेटा। अब हम लोग बात करेंगे कि Abnormal loss का जो कैलकुलेशन है वो ट्रांजिट के केस में कैसे होगा। जैसे अभी बतलाया ना बेटा कि एक गाड़ी जा रही है, एक गाड़ी जा रही है, रास्ते में जा रही है और ये कंसाइनी है, है ना, ये कंसाइनी है और कंसाइनी के पास पहुंचने से पहले ही किस उस गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ या किसी कारणवश से गुड्स डैमेज हो गया, तो ऐसे लॉस को हम लोग बोलते हैं abnormal loss during in transit बोलते हैं। तो इस केस में how can you calculate abnormal loss value, वो चीज हम लोग देखेंगे। तो बेटा एक चीज बताओ जब रास्ते में जा रही है और ये कंसाइनर के पास से निकली है गाड़ी, कंसाइनर के पास से ये गाड़ी निकली है और रास्ते में जा रही है और कंसाइनी के पास वो गाड़ी that means पहुंचा ही नहीं है, वो लॉरी पहुंची नहीं है और रास्ते में ही गुड्स का डैमेज हो गया, तो यहां पर बेटा लॉस किसका होगा? कंसाइनर का होगा। यहां पर भेजते समय जो भी एक्सपेंस बेयर कर रहा होगा, कौन कर रहा होगा? कंसाइनर। तो यहां पर हम लोग कंसाइनर का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस ही लेंगे, कंसाइनी का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस नहीं लेंगे, ठीक है। तो बेटा एक चीज आपको बहुत ही अच्छी तरह से याद रखना है कि अगर कोई Abnormal loss इन ट्रांसिट होता है तो उसमें केवल कंसाइनर का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस ही ऐड किया जाता है, कंसाइनी का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस नहीं ऐड किया जाता है। आप अच्छा से दिमाग में डाल लो, फिर से एक बार बता रहा हूं कि अगर कोई Abnormal loss, अगर आपका लॉस इन ट्रांसिट हो जाता है, रास्ते में अगर वो डैमेज हो जाता है गुड्स, तो उसमें केवल consignor proportionate expense that means हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। तो बेटा कैसे हम लोग निकालेंगे, हम लोग अब देखते हैं इसको। तो सबसे पहले बेटा हम लोग को लेना है cost value of damage goods, जो डैमेज गुड्स है उसका कॉस्ट वैल्यू ले लेना है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करते हैं कि कॉस्ट वैल्यू कैसे लिया जाए। तो बेटा याद रखना, अगर आपका इनवॉइस प्राइस और कॉस्ट प्राइस दोनों दिया हो क्वेश्चन में तो हमेशा कॉस्ट प्राइस से मल्टीप्लाई करना, क्योंकि जो भी लॉस होता है कंसाइनर का वह कॉस्ट प्राइस ही लॉस होता है। हमने अभी तो गुड्स को बेचा भी नहीं है, सेल भी नहीं किया है, तो हमारा लॉस क्या हुआ? तो उस गुड्स को बनाने में जो that means cost मेरा लगा है उसी कॉस्ट का हम लोग लॉस मानेंगे। तो यहां पर याद रखना, कभी भी बेटा अगर आपको Abnormal loss निकालना है, चाहे वो लॉस इन ट्रांसिट हो, चाहे वो लॉस इन कंसाइनी गोदाउन हो, तो याद रखना हमेशा कॉस्ट प्राइस से ही मल्टीप्लाई करना है। याद रहेगा, अगर वो इनवॉइस प्राइस दिया होगा तो उसे that means cost price में कन्वर्ट करना है, नहीं तो अगर कॉस्ट प्राइस और इनवॉइस प्राइस अगर आपको क्वेश्चंस में नहीं दिया है तो आप देखो क्या दिया है, उसी प्राइस से मल्टीप्लाई करेंगे। कंसाइनर ने जो प्राइस से गुड्स को कंसाइन किया है उसी प्राइस से हम लोग that means multiply करेंगे डैमेज गुड्स को, जितना गुड्स डैमेज हुआ है। जैसा अगर हम लोग बात करते हैं कि 1000, सपोज कर लीजिए 1000 बॉक्सेस भेजे गए और रास्ते में that means ओला पड़ गया, तो कम से कम 100 बॉक्सेस का क्या हो गया बेटा, डैमेज हो गया, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस यहां पर जो है cost value of damage goods, तो 100 बॉक्सेस इनटू कॉस्ट प्राइस मान लो 20 रुपीज है, तो 100 इंटू 20 करेंगे। तो आपको याद रखना है कि जब भी अगर cost value of damage goods निकालना है तो हमेशा कॉस्ट प्राइस से मल्टीप्लाई करना है, किससे, डैमेज गुड्स से, ठीक है। फिर बेटा इसमें ऐड करेंगे हम लोग, अभी हमने बताया इसमें केवल हम लोग ऐड करेंगे कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस, ठीक है। क्या ऐड करेंगे बेटा, कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस। और बेटा कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस निकलेगा कैसे, बहुत इजी तरीका है। तो बेटा आप लोग याद रखना, डैमेज गुड्स into consignor expense, जो कंसाइनर का जो एक्सपेंस होगा भेजते समय, और divide by goods sent on consignment, जितना का हमने गुड्स भेजा है वो होगा। ठीक है, तो बेटा याद रखना कि damage goods into consignor expense divide by goods sent on consignment. ठीक है, अगर हम इसको समझना चाहते हैं, मान लीजिए कि 1000 बॉक्सेस है, ठीक है, सेंड किया गया है at the rate of 20 rupees each करके। ईच बॉक्सेस कितना है बेटा, 20 रुपीज। मान लीजिए यही कॉस्ट प्राइस है, यही कंसाइन प्राइस है। ठीक है, और रास्ते में ट्रांसिट में क्या है बेटा, 50 बॉक्सेस जो है, 50 बॉक्सेस that means damage हो गए, बोला गया है 50 बॉक्सेस डैमेज हो गए। तो कैसे आप कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस निकालोगे? और आपको कंसाइनर का, मान लीजिए कंसाइनर का एक्सपेंस आपको दे दिया है 200 रुपीज, ठीक है, कंसाइनर का एक्सपेंस सपोज कर लीजिए 200। तो कैसे हम लोग निकालेंगे, तो कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला क्या है बेटा, डैमेज गुड्स। तो डैमेज गुड्स कितना है, 50, तो 50 ले लेंगे। ठीक है, कोई कोई क्या करते हैं 50 को that means money में कन्वर्ट करके बनाते हैं, तो ज्यादा अच्छा रहेगा बॉक्सेस के बेस पे बनाओ, ज्यादा ये अच्छा रहेगा कि जो that means quantity दिए हैं उसके बेस पे बनाओ। तो डैमेज गुड्स का मतलब क्वांटिटी लेना है, तो क्वांटिटी 50 बॉक्सेस हो गए इंटू कंसाइनर का एक्सपेंस, तो कंसाइनर का एक्सपेंस कितना है बेटा, 200 है, divide by goods sent on consignment, तो गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट कितना है बेटा, इसको कितना कंसाइन किया, कितना गुड्स भेजा है, तो कितना गुड्स भेजा है 1000, that means ये मल्टीप्लाई या डिवाइड कर दो, तो जो आएगा बेटा उसे हम लोग कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस मानेंगे। ठीक है, याद रहेगा ना। हम्म। तो इस तरह से आपको निकालना है। तो ये abnormal loss during in transit की बात हो रही है। तो जब भी अगर abnormal loss during the transit होगा तो बेटा याद रखना cost value of damage goods plus consignor proportionate expense, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यहां पर ऐड कर देंगे, तो याद रखना इसे हम लोग बोलेंगे that means abnormal loss, abnormal loss. ठीक है, ये Abnormal loss है। मान लीजिए जो डैमेज गुड्स हुआ है हमने इंश्योरेंस क्लेम कर दिया है, ऐसा होता है कि गुड्स का इंश्योरेंस होता है, तो अगर हमने गुड्स का अगर इंश्योरेंस क्लेम किया है तो उस क्लेम को इसमें से माइनस करेंगे तो एक्चुअल Abnormal loss निकलेगा। ठीक है, तो उसकी बात हम लोग आगे लेक्चर वीडियो में करेंगे बेटा। तो अभी हमने इसलिए बतला दिया कि अगर कोई क्लेम हम रिसीव कर लीजिए, मान लीजिए कि मेरा लॉस हुआ Abnormal loss 1000 का और 200 हमने क्लेम रिसीव कर लिया, तो उस 1000 में से 200 को माइनस करना है और माइनस करने के बाद जो 800 आएंगे वो एक्चुअल Abnormal loss होंगे। अगर क्लेम नहीं दिया है तो इसमें आपको कोई सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से अभी जो हमने फॉर्मूला दिया बेटा, ये abnormal loss during in transit दिया, नोट करो, फिर हम लोग बताएंगे abnormal loss in consigning godown. ठीक है, जल्दी से नोट करो।
चलो बेटा अब हम लोग देखते हैं कि Abnormal Loss कंसाइनी के गोदाम में अगर हो जाता है तो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है। तो बेटा एक एक कंसेप्ट को आप लोग को ध्यान से देखना है और कोई भी डाउट होगा बेटा डिस्कस पूछना है, ठीक है। कुछ भी डाउट है, कुछ भी डाउट है आप एकदम बेहिचक आप पूछो ना जी, एकदम बेहिचक पूछो, मैं जरूर बतलाऊंगा, ठीक है। तो बेटा सेकंड जो है, सेकंड टॉपिक है abnormal loss, abnormal loss in consignee godown, consignee godown, abnormal loss in consignee godown. इसका मतलब क्या हुआ कि वो सामान जो है पहुंच चुका है कंसाइनी के पास और वो गोदाम में रखा है और किसी भी कारणवश, किसी भी कॉजेज से आग लग गई, चोरी हो गई या कुछ भी हो सकता है। तो अगर कुछ भी कारण से वो गुड्स अगर नष्ट हो गया है, गुड्स डैमेज हो गया है, तो उसका कैलकुलेशन हम लोग abnormal loss in consignee godown के बेस पे करेंगे, ठीक है। तो बेटा जैसे हमने बतलाया था कि अगर गुड्स अगर ट्रांसिट में अगर लॉस हो रहा है, गुड्स अगर यहाँ पर ट्रांसिट मतलब रास्ते में अगर कोई लॉस हो रहा है, तो यहाँ पर कंसाइनर का जो भी सामान भेजने में जो भी एक्सपेंस हुआ उसका that means वो डैमेज हो गया, वो बर्बाद हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बेटा सामान पहुंच चुका है और इसके बाद गुड्स डैमेज हो गया है, तो यहाँ तो दोनों का बेटा यहाँ पर लॉस हो रहा है, एक्सपेंस आ रहा है। कंसाइनी भी गोदाम में रखा तो उसका एक्सपेंस बेयर किया था तो वो भी एक तरह से लॉस हो गया, और कंसाइनर ने गुड्स भेजा था कंसाइनी को तो उसमें जो भेजने में जो उसका एक्सपेंस है यहाँ पर that means उसका लॉस हो गया। तो यहाँ पर हम लोग दोनों का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस लेंगे, कंसाइनर का भी और कंसाइनी का भी। आपको बहुत ही अच्छी तरह से जब भी अगर आप क्वेश्चंस बनाओ Abnormal Loss निकालने के लिए या कंसाइनमेंट का जब भी क्वेश्चंस बनाओ तो आपको दिया होगा कि Abnormal Loss का that means working note निकालना पड़ेगा। तो Abnormal Loss कब निकालेंगे, तो सबसे पहले देखो गुड्स डैमेज किया है कि नहीं। अगर गुड्स डैमेज किया है तो उसके बाद बेटा आपको दिमाग लगाना रही सर क्या बताए थे, जब गुड्स डैमेज होता है इसके बाद देखना है कि वो ट्रांसिट में डैमेज हुआ है या कंसाइनी के गोदाम में हुआ है। बेटा ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना चाहिए। फिर से मैं बोल रहा हूं बेटा कि जब भी अगर आप कंसाइनमेंट का क्वेश्चंस बना रहे हो और आप Abnormal Loss का वर्किंग नोट करना चाह रहे हो तो कैसे, क्या हमेशा Abnormal Loss बनाएंगे, क्या Abnormal Loss का जो वैल्यू हमेशा निकालेंगे क्या? नहीं बेटा, जब अगर आपके क्वेश्चंस में दे देगा कि गुड्स डैमेज हो चुका है, गुड्स पूरी तरह से डिस्ट्रॉयड हो गया है, तो आपको यह देखना है बेटा वो गुड्स क्या वो गुड्स ट्रांसिट में हुआ है या गुड्स that means consignee के गोदाम में हुआ है। तो वो अगर आपको पता चल जाता है कि कंसाइनी के गोदाम में हुआ है तो इस फार्मूला से हम लोग अप्लाई करेंगे, उसको बनाएंगे। और कंसाइनी के गोदाम में ना होकर रास्ता में हो गया है, कंसाइनर रास्ते में भेज रहा था, रास्ता में वो किसी कारण से गुड्स डैमेज हो गया, तो अभी जो हमने फर्स्ट वाला जो फार्मूला दिया था उसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं कंसाइनी के गोदाम में कैसे करना है। तो बेटा यहां भी वही हो जाएगा, cost value of डैमेज गुड्स, जो डैमेज गुड्स है कॉस्ट वैल्यू लेंगे, ठीक है। मतलब जो भी कॉस्ट वैल्यू है डैमेज गुड्स का उसको हम लोग इसमें कंसिडर करेंगे। और यहां भी बेटा कॉस्ट प्राइस में ही मल्टीप्लाई होगा। कभी भी Abnormal loss अगर हम लोग को निकालना है ऑलवेज ऑलवेज कॉस्ट प्राइस से मल्टीप्लाई करना है, ये दिमाग में अच्छा से रख लो बेटा, ऑलवेज कॉस्ट प्राइस से, ठीक है। फिर बेटा इसमें हम लोग ऐड करेंगे कंसाइनर, कंसाइनर प्रोपोर्शनेट है ना, प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस है ना, ऐड करेंगे। तो कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस कैसे निकलता अभी मैंने जस्ट बताया बेटा। फिर इसमें ऐड करेंगे बेटा consignee, consignee proportionate expense add करेंगे, ठीक है। तो कितना आसान है। तो कंसाइनी का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस ऐड करेंगे और इस तीनों को अगर ऐड कर दिया जाए तो बेटा ये क्या निकल जाएगा, Abnormal loss निकल जाएगा, ठीक है। और इसमें भी अगर आप कोई क्लेम किए हैं, मान लीजिए कंसाइनर ने क्लेम किया है या क्लेम that means हुआ है, रिसीव हुआ है, तो इसमें से Abnormal loss से माइनस कर देंगे। हम लोग क्लेम पर एक पूरा वीडियो बनाएंगे कि कंसाइनमेंट में जब इंश्योरेंस क्लेम होता है तो इंश्योरेंस क्लेम का ट्रीटमेंट क्या होता है। इंश्योरेंस क्लेम का ट्रीटमेंट बेटा दोनों के केस में होगा। जब कंसाइनर जब क्लेम रिसीव करेगा तो उसमें कैसे जर्नल एंट्री को पास किया जाता है, और जब कंसाइनी जन रिसीव करेगा क्लेम को तो how can you pass the journal entry. हम लोग इस पर एक लेक्चर वीडियो बनाएंगे। अभी मैं जस्ट एक वर्बली आपको बतला दे रहा हूं कि शायद आपसे क्वेश्चन भी बन जाए, आप जब बनाने बैठो इसको देखकर, तो अगर कोई क्लेम रिसीव होगा तो बेटा इस Abnormal loss से माइनस कर देना, ठीक है। तो यहां पर बेटा हमने कंसाइनर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस के बारे में अभी जस्ट हमने बतलाया कैसे निकालेंगे। हम ये बतला देते हैं कि कंसाइनी का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस कैसे निकलेगा। तो बेटा कंसाइनी, कंसाइनी प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस उसी तरह निकलेगा जैसे अनसोल्ड स्टॉक में था। तो यहां पर हम लोग बोल देंगे बेटा damage goods quantity, damage goods quantity, lost quantity भी लिख सकते हैं, into consignee, consignee non recurring expense आ गया बेटा। देखो कंसाइनिंग का नॉन रेकरिंग एक्सपेंस, वो एक्सपेंस वन टाइम होता है, वो नॉन रेकरिंग एक्सपेंस है। जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं वो जल्दी से फटाक से अभी जाओ, तुरंत जाओ, तुरंत जाओ। That means आप इसका कंसाइनमेंट का आप पोर्ट पार्ट 4 या 5 में देखो, तुरंत हमने दिया है कंसाइनी का नॉन रेकरिंग एक्सपेंस का पूरा मैंने लिस्ट दिया है, आप उसे देखो और ऑटोमेटिक आप याद करो, फिर देखो बहुत मजा आएगा बनाने में, ठीक है। तो डैमेज गुड्स क्वांटिटी हो गया बेटा। और फिर यहां पर याद रखना है गुड्स, गुड्स रिसीव बाय कंसाइनी, कंसाइनी के द्वारा गुड्स रिसीव हुआ। बेटा यहां पर, यहां पर goods receive by consignee, consignee ने कितना गुड्स रिसीव किया है वो चीज बेटा यहां पर देखना है। कंसाइनी गुड्स जितना रिसीव किया, या तो इसको हम लोग ऐसे भी वही लिख सकते हैं बेटा, गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट, यही लिख दो अच्छा रहेगा, गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट वही लिख दो। हमने कंसाइनी को गुड्स कितना भेजा है, कितना उसके पास गया है, वो चीज यहां पर लिख देंगे, सेम है। तो इस तरह से बेटा ये क्या हो गया, कंसाइनी का प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस हो गया। तो बेटा इस तरह से हमने देखा कि जब कोई Abnormal loss होता है जो सडनली हो जाता है तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं कंसाइनमेंट में। तो फिर से बोल रहा हूं, ये दो लॉस का ट्रीटमेंट है इसमें, एक है ट्रांसिट के बेस पे और दूसरा बेटा आपका किसके बेस पे है, that means गोदाम के बेस पे है। तो बेटा इसको अच्छी तरह से पढ़ो, कोई डाउट होता है तो फिर आप मेरे से डिस्कस करो, मैं आपके साथ हूं, हमेशा हूं। आप केवल कमेंट तो करो, एक बार देखो जरूर हंड्रेड परसेंट। चले बच्चे।